Hello everyone, welcome to Success with RAI ACADEMY. Class six की HISTORY सब्जेक्ट में आज हम CHAPTER नंबर सिक्स कवर करेंगे और CHAPTER का नाम है राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य। तो चलिए शुरुआत करते हैं, कुछ लोग शासक कैसे बने। CHAPTER की शुरुआत में ये पॉइंट है कि लगभग पचास वर्षों से हम अपने शासकों के, यानी कि अगर हम अपना मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री चुनते हैं तो उसके लिए हम मतदान करते हैं। मतदान के जरिए ही हम अपना शासक चुनते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को हम एक तरीके से कह सकते हैं निर्णय लेने वाला व्यक्ति बोल सकते हैं। और पहले की प्रक्रिया क्या थी, करीबन तीन हजार साल पहले राजा बनने की प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन दिखाई दिए। कुछ लोग बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित करके राजा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए। सबसे जो पॉपुलर तरीका था वो था अश्वमेध यज्ञ। अश्वमेध यज्ञ में राजा, जो राजा होता था वो एक घोड़े को अपने सैनिकों के साथ यानी उनकी देखरेख में छोड़ देता था। वो कई राज्यों की सीमाओं को क्रॉस करता हुआ आगे बढ़ता जाता था। अगर किसी राज्य का राजा उस घोड़े को रोक लेता था तो उस राजा को उस शासक के द्वारा, उस शासक से युद्ध करना पड़ता था। और अगर वो उस राज्य को क्रॉस कर जाता था तो इसका मतलब ये है कि जिस राजा ने घोड़ा, घोड़े को छोड़ा है वो शक्तिशाली है और ये राजा उसकी अधीनता स्वीकार करता है। तो इस तरीके से अश्वमेध यज्ञ आयोजित किया जाता था। यानी कि अगर घोड़ा नहीं पकड़ा जाता था तो राजा को शक्तिशाली माना जाता था और वो ही राजा बना रहता था। उसके बाद क्या होता था कि जितनी राज्यों को वो क्रॉस करता था उन सभी राजाओं को उस यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। यह यज्ञ विशिष्ट पुरोहितों द्वारा संपन्न किया जाता था। उसके लिए और जो राजा जो आते थे वो राजा के लिए आप कह सकते हैं उपहार लाते थे। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए उपहार लाते थे। इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या बाघ की खाल के विशेष आसन पर बैठाया जाता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी ही उसकी, उसका सहचर होता था। यज्ञ के अवसर पर वह राजा की विजयों तथा अन्य गुणों का गान करता था। राजा के सगे संबंधी, खासकर उनकी रानियाँ तथा पुत्रों को भी कई छोटे-छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल से छिड़काव करके साथ-साथ अन्य कई अनुष्ठान करवाता था। विश्व अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे। उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था।
अब यहाँ पर वर्ण, जो वर्ण व्यवस्था चली आ रही है, उसके बारे में समझाया गया है कि किस तरीके से वर्ण व्यवस्था की गई थी। इस समय उत्तर भारत में, खासकर गंगा यमुना क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए। ऋग्वेद के बाद रचे रचे होने के कारण ये उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते हैं। इसके अंतर्गत सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद तथा अन्य ग्रंथ शामिल हैं। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और अन्य संपादन की विधियाँ बताई गई हैं। उस समय समाज में कई समूह थे जिनमें पुरोहित, योद्धा, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाला तथा जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। जहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे। दूसरी ओर पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी तथा भोजन संग्राहक निर्धन थे। पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया था, जिन्हें वर्ण कहा गया। उसके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य निर्धारित थे, जैसे ब्राह्मणों का कार्य था पूजा कराना, वेदों का अध्ययन करना, अध्यापन कराना, यज्ञ कराना, और जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था। दूसरे थे शासक, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता है। उनका काम युद्ध करना, लोगों की रक्षा करना था। तीसरे स्थान पर विष या वैश्य आते थे जिसमें कृषक, पशुपालक, व्यापारी आते थे। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का था। इनका काम तीनों वर्णों की सेवाओं कर, सेवाएँ करना था। कोई अनुष्ठान करने का अधिकार इन्हें प्राप्त नहीं था। औरतों को भी शूद्रों के समान ही माना जाता था, क्योंकि महिलाओं और शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। पुरोहितों के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही होती थी। बाद में कुछ लोगों को अछूत माना गया। अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार, शिल्पकारी, शिकारी, भोजन संग्राहक शामिल थे। साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे। इन लोगों से संपर्क अपवित्र माना जाता था। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई हुई इस व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। कुछ राजा स्वयं को पुरोहित से श्रेष्ठ मानते थे, यानी कि वो ये मानते थे कि जन्म से ही अगर ब्राह्मण का, ब्राह्मण की संतान अगर है तो वो कोई जरूरी नहीं है कि वही सर्वश्रेष्ठ हो। जनपद, महायज्ञों को करने वाले राजा अब जन के राजा हो ना होकर जनपदों के राजा, यानी कि एक जगह छोटे से गांव के ना होकर कई गांवों के मिलाकर जो जनपद बनता था उसमें उसके राजा होने लगे। जनपद का शाब्दिक अर्थ जन्म के बसने की जगह होता है। पुरातात्विदों ने इन जनपदों की कई वस्तुओं की बस्तियों की खुदाई की। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, एटा के पास अंतरजी खेड़ा इनके प्रमुख हैं। खुदाई से पता चलता है कि लोग झोपड़ी में रहते थे, मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल और सरसों जैसी फसलें उगाते थे। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इसमें कुछ घूसर और कुछ लाल रंग के होते थे।
महाजनपद। करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है। ये देखिए, जितने दिखाए गए हैं, ये महाजनपद हैं। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। कई राजधानियों की किलेबंदी भी की गई, अर्थात उनको चारों ओर से, यानी मान लीजिए कोई किला है या जनपद है तो उनको चारों ओर से लकड़ी या पत्थरों से पूरी तरीके से पाट दिया जाता था या फिर कह सकते हैं घेर दिया जाता था। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डर कर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊँची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे। किले के अंदर रहने वाले लोग उस क्षेत्र का पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। देखिए, एक पिक दी गई है दीवार की। कर, यानी कि टैक्स। महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें प्रचुर संसाधनों की आवश्यकता होती थी। इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी। अब कर्मचारियों के लिए आ, कह सकते हैं कि पैसा कहाँ से आए, तो समय समय पर उनके लिए उपहार जो आते थे उससे ही वो कह सकते हैं कि कर वसूलते थे। अब ये कर क्या थे? फ़सलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे, क्योंकि अधिकांश लोग कृषक ही थे। कृषि पर एक बटे छः यानी कि छः का एक हिस्सा आपको देना पड़ता था कर के रूप में, जिसे भाग कहा जाता था। कारीगरों को भी ऊपर भी कर लगाए गए, जो प्राय श्रम के रूप में चुकाए जाते थे। यानी कि अगर कोई मिस्त्री था तो उसे एक काम करके, यानी कि आप कह सकते हैं कि लेबरी करके, मजदूरी करके अपना टैक्स देना पड़ता था, यानी कि आप कह सकते हैं कि श्रमदान। पशुपालकों को जानवर देने पड़ते थे, व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने पर भी कर देना पड़ता था। आखेटकों तथा संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएँ देनी होती थी। सुनार को राजा के लिए महीने में एक दिन के लिए काम करना पड़ता था। कृषि में परिवर्तन। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हाल के मतलब हल के जो फाल थे, यानी कि देखिए जो आप कह सकते हैं ऐसा हल होता है, वो पहले लकड़ी का होता था, लेकिन जो जमीन थी वो ठोस होती थी, इसके लिए अब लोहे के हल का इस्तेमाल किया जाने लगा। इसकी वजह से क्या हुआ कि फसल मतलब कि कृषि करना आसान हो गया। जो बीज थे, धान इत्यादि थे, उसे भिगो कर लगाया जाने लगा, पौधे उगा, छोटे-छोटे पौधे करके उगाने उगाया जाने लगा, जिससे अब श्रम कम लगने लगा और अनाज ज्यादा पैदा होने लगा। मगध, मगध के बारे में देखते हैं।
लगभग 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। गंगा, सोन जैसी नदियाँ मगध से होकर बहती थी। यातायात, जल वितरण, ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए कुछ के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर और उन्हें प्रशिक्षित करके सेना में शामिल किया गया। जंगलों से घर, गाड़ियाँ गाड़ियाँ और रथ बनाने के लिए लकड़ी मिलती थी। इसके अलावा इन क्षेत्रों में लौह अयस्क भी की खदानें भी थीं। मगध में दो बहुत शक्तिशाली शासक थे, एक था बिंबसार और अजात शत्रु। अन्य जनपदों को जीतने के लिए यह हर संभव साधन अपनाते थे। महा महापद्मनंद एक महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैलाया था। बिहार में राजगृह, जो आज राजगीर है, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। बाद में पाटलिपुत्र, जो पटना है अब, वो राजधानी बनाई गई। तेईस सौ साल पहले की बात है कि मैसिडोनिया का राजा सिकंदर विजय प्राप्त करना चाहता था और पूरी तरह सफल होने के लिए विश्व विजय, यानी कि विश्व विजय में सफल होने के लिए वह मिस्र और पश्चिम एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप के व्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया। लेकिन उसके सैनिकों ने मगध की ओर कूच करना चाहा तो सैनिकों ने मना कर दिया और सैनिकों ने यह कहा कि जो भारत के शासक है उनके पास काफी पैदल सेना है, रथ है और हाथियों की बहुत बड़ी सेना है। वज्जी, जैसा कि हमने ऊपर पढ़ा कि मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था, उसके नजदीक ही विज्ज राज्य था जिसकी राजधानी वैशाली यानी कि बिहार था। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या संघ कहते थे। गढ़ या संघ में कई शासक होते थे। कभी-कभी लोग एक साथ शासन करते थे जिसमें प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस और वाद विवाद के जरिए तय करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएँ करते थे। स्त्रियों, दास तथा कमकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे। अजात शत्रु के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। विज्ज संघ का यह वर्णन दिघ निकाय से लिया गया है। दिघ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं जिन्हें करीब 2300 साल पहले लिखा गया था। अजात शत्रु विज्ज संघ का आक्रमण कर, विज्ज संघ पर आक्रमण करना चाहता था। उन्होंने अपने मंत्री वस्कार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या विज्ज सभाएँ नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं। जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने कहा कि विज्जवासी तब तक उन्नति नहीं उन्नति करते रहेंगे जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएँ करते रहेंगे, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे, बड़ों का सम्मान, समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे। विज्ज महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे, उन्हें बंधक नहीं बनाएँगे, शहरों और गांवों में चैत्यों का रखरखाव करेंगे, विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने जाने पर कोई रोक नहीं लगाएँगे।
कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे। इसके बावजूद उनका राज्य अब से लगभग 1500 साल पहले तक चलता रहा। उसके बाद गुप्त शासकों ने गढ़ और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया, जो हम आगे यानी कि नेक्स्ट CHAPTER और क्लास में पढ़ेंगे। अब जो स्पेशल चीजें होती हैं वो देख लेते हैं। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र कहते हैं। यह व्यवस्था लगभग 200 साल सालों तक चली। इसमें 30 साल से ऊपर के उन सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। वहां एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम 40 बार बुलाई जाती थी। इन सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। शासन के कई पदों पर नियुक्ति लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देनी होती थी। औरतों को नागरिकता का दर्जा नहीं मिलता था। व्यापारियों और शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिलते थे। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में काम करने कर रहे दासों को भी नागरिकता का अधिकार नहीं दिया जाता था। उसके बाद ये कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, आप देख सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट लेकर सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आज क्लास सिक्स का CHAPTER नंबर सिक्स था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।